हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं Class-12 physics के Chapter-9 Ray Optics and Optical Instruments के फोर्टीन्थ पार्ट को डिस्कस करने जा रहा हूं, जिस, जिसका टॉपिक है Critical Angle and Total Internal Reflection, relation between refractive index and critical angle and some problems. In this video, I am going to discuss part 14 of the chapter 9, Ray Optics and Optical Instruments of class 12. The topics to be discussed by me in this chapter, in this video, in this part are critical angle and total internal reflection, relation between refractive index of the medium and critical angle, and some problems. First of all, critical angle and then after total internal reflection. सबसे पहले क्रांतिक कोण और पूर्णांतरिक परावर्तन को डिस्कस करेंगे। जब कोई लाइट रे किसी डेंसर मीडियम, सपोज करते हैं कि एयर है, जैसा कि इस डायग्राम में रिप्रेजेंट किया गया है, और इस डायग्राम में डेंसर मीडियम में कोई पॉइंट ए है, उससे लाइट रे रेयरर मीडियम और डेंसर मीडियम का जो इंटरफेस है, दोनों को सेपरेट करने वाला, दोनों medium rarer medium denser medium suppose करते हैं वाटर है, रेयरर मीडियम सपोज किया जाता है कि एयर है, हवा है, दोनों को सेपरेट करने वाला जो इंटरफेस है, बाउंड्री सरफेस, उसको सपोज करते हैं पी क्यू है, स्मॉल पी स्मॉल क्यू। अब ए पॉइंट से, जो कि पॉइंट सोर्स है, ए ऑब्जेक्ट है जो पॉइंट सोर्स है, वस्तु है, प्रकाशीय वस्तु जो पॉइंट सोर्स है, और इससे डिफरेंट लाइट रेज प्रोड्यूस हो रही हैं। अब वे सभी वाटर और एयर का जो इंटरफेस है, इसको हमने दिखाया है एरो से इंडिकेट करके, वाटर एयर इंटरफेस जो कि P Q, surface P Q है, पी क्यू के ऊपर रेयर मीडियम है एयर, और इसके नीचे डेंसर मीडियम वाटर है। वाटर की जगह ग्लास भी लिया जा सकता था, और ग्लास और वाटर अगर लेते, कंसीडर करते तो ग्लास डेंसर मीडियम होता और वाटर उसके रिस्पेक्ट में रेयरर, रेयरर मीडियम होता, विरल माध्यम होता। लेकिन यहाँ पर डेंसर मीडियम वाटर और रेयर मीडियम के रूप में एयर को लिया गया है इस, इस डायग्राम में।
तो कोई पॉइंट ऑब्जेक्ट वो है, पॉइंट सोर्स है, लाइट सोर्स है, उससे different light rays different angles पर जाकर के इंसिडेंट होती है इस एयर वाटर एयर इंटरफेस पर, जो जल एवं हवा का सीमांत पृष्ठ है, दोनों को अलग करने वाला सीमांत पृष्ठ है। पी क्यू पृष्ठ के सरफेस के नीचे वाटर है, डेंसर मीडियम, सघन माध्यम, इसके ऊपर हवा है, रेयर मीडियम है जो कि हवा है, और रेयर, रेयर मीडियम का जो refractive index, हवा का refractive index वन होता है। तो रेयर मीडियम को हम सेकेंड मीडियम सपोज करते हैं, तो इसका refractive index एन टू और mu two equal to one, और नीचे डेंसर मीडियम है उसका refractive index mu one और एन वन, दोनों सिंबल होता है refractive index का, म्यू और एन दोनों। तो म्यू वन और N one equal to mu और एन डेंसर मीडियम का refractive index, और रेयर मीडियम का refractive index एयर, एयर होने पर refractive index वन हो गया, तो एन टू इक्वल टू और mu two equal to one. First, अब सबसे फर्स्ट जो लाइट रे है वह नॉर्मल इंसिडेंस किया है पी क्यू सरफेस पर, जो कि वाटर एयर इंटरफेस है, बाउंड्री सरफेस है, सीमांत पृष्ठ है, वाटर डेंसर मीडियम जल को, अथी जल और रेयर मीडियम हवा को अलग करने वाला। तो इस पर लाइट रे, एक लाइट रे सबसे पहले फर्स्ट लाइट रे, फर्स्ट जो लाइट रे है ए से चल करके नॉर्मली इंसिडेंस किया है, माने इस पी क्यू पृष्ठ पर लंबवत आपतित हुई है। अब नॉर्मल जो सपोज किया जाता है, अब यहाँ पर जो नॉर्मल ड्रॉन करेंगे वह इसी लाइन पर हो जाएगा, मतलब इंसिडेंट रे के अलोंग ही हो जाएगा और रिफ्रैक्टेड रे के अलोंग ही हो जाएगा। तो एंगल ऑफ इंसिडेंस भी नॉर्मल और angle of incidence, angle of incidence जो होता है नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच का एंगल होता है। तो नॉर्मल भी उसी लाइन के अलोंग है जिधर इंसिडेंट रे लाइट रे इंसिडेंट किया है ए पॉइंट से चल करके, ए पॉइंट माने ए ऑब्जेक्ट है, पॉइंट सोर्स है, बिंदु स्रोत है, इससे चल करके नॉर्मली इंसिडेंट किया है पी क्यू, सीमांत पृष्ठ पी क्यू पर लंबवत रूप से प्रकाश किरण आपतित, आपतित हुई है। तो नॉर्मल जो ड्रॉन करेंगे यहाँ पर सपोज करेंगे, इमेजिन करेंगे, इमेजिनरी लाइन जो नॉर्मल होगा पॉइंट ऑफ इंसिडेंस ओ पर सपोज किया जाता है नॉर्मल, इसलिए कि हम एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन को डिटेक्ट कर सकें। तो इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है, उसी ढंग से इंसिडेंट रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल के बीच का एंगल एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन होता है। तो यहाँ पर नॉर्मल ड्रॉन किया गया है, सपोज जो होगा imaginary line normal point of incidence O पर लाइट रे ए से चल करके, हम ए पॉइंट से चल करके ओ पर इंसिडेंट हुई है नॉर्मली 90 डिग्री एंगल पर। अब इस सिचुएशन में नॉर्मल भी इसी के अलोंग होगा, तो इसलिए इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल जीरो हो जाएगा, और उसी ढंग से एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन और नॉर्मल दोनों जो है रिफ्रैक्टेड रे भी इसी के अलोंग। तो नॉर्मल इंसिडेंस के केस में चूँकि mu equal to sine I by sine R Snell's law से, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस अगर जीरो है तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी जीरो हो जाएगा। तो mu equal to sine I by sine R, therefore sine I equal to mu into sine R. तो साइन आई जीरो है तो इसका मतलब साइन are भी जीरो होगा, क्योंकि refractive index मीडियम का जीरो हो नहीं सकता है, इसलिए I equal to are यहाँ नॉर्मल इंसिडेंट के केस में जब प्रकाश लंबवत आपतित होगी तो आपतन कोण और अपवर्तन कोण दोनों का वैल्यू जीरो हो जाएगा।
लेकिन अब जैसे जैसे एंगल, अब लाइट रे ऑब्लिकली चली है, यहाँ से तिरछी, तिरछे ढंग से आपतित हुई है लाइट रे ए पॉइंट से चल करके ओ वन पॉइंट पर जो इंटरफेस है P Q air water interface, water air interface है, जल एवं, जल एवं हवा का सीमांत पृष्ठ है, दोनों को अलग करने वाला सरफेस, बाउंड्री सरफेस है, सीमांत पृष्ठ। अब लाइट रे ऑब्लिकली इंटर किया है तो angle of incidence I one है, तो कुछ लाइट रे का कुछ पोर्शन इसमें रिफ्रैक्ट हो जाएगा और कुछ पार्ट रिफ्रैक्ट, रिफ्लेक्ट भी हो जाएगा। तो रिफ्लेक्टेड लाइट है ओ वन सी वन के लॉन्ग ट्रेवल किया, अपने ही मीडियम में लौट आया डेंसर मीडियम में ही, और कुछ पार्ट इसका रिफ्रैक्ट हो गया ओ वन बी वन के लॉन्ग जो रिफ्रैक्टेड लाइट रे है, और एंगल ऑफ इंसिडेंट यहाँ आई वन इंसिडेंट रे और नॉर्मल यहाँ जो ड्रॉन किए हैं डॉटेड लाइन से, तो उसके बीच का एंगल, एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया I one और angle of reflection R one हो गया। अब I one का वैल्यू जैसे जैसे बढ़ाएंगे तो वैसे वैसे एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी देखें, यहाँ पर angle of incident I two हो गया, बढ़ गया पहले की सिचुएशन से। इस सिचुएशन में ओ वन पर जब लाइट रे इंसिडेंट किया है तो angle of incident I one है। अब यहाँ के मुकाबले I one के मुकाबले ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंट है दूसरा, अब लाइट रे थोड़ा सा एफ से चल करके फिर अब दूसरे पॉइंट जो वाटर एयर इंटरफेस के दूसरे पॉइंट ओ टू पर इंसिडेंट हुआ, यहाँ आपतित हुई प्रकाश किरण, और इंसिडेंट होने के बाद अब लाइट रे, अब जाहिर है कि यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस बढ़ा है तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी बढ़ेगा, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बढ़ा है यहाँ और लाइट रे रिफ्लेक्ट हो गया ओ टू बी टू के लॉन्ग, और कुछ लाइट, लाइट रे का पोर्शन रिफ्लेक्ट भी हो गया यहाँ ओ टू सी टू के लॉन्ग। अब इससे क्लियर है कि जैसे जैसे हम एंगल ऑफ इंसिडेंट बढ़ाते जाएंगे तो रिफ्लेक्टेड रे का जो एंगल है वह भी बढ़ता जाएगा और कुछ पोर्शन लाइट का रिफ्लेक्ट हो रहा है और कुछ रिफ्लेक्ट हो रहा है। अब, अब एंगल ऑफ इंसिडेंस का वैल्यू बढ़ा करके Critical angle के इक्वल कर दिया जाए सी के I three. अब देखिए यहाँ पर लाइट रे अब वो ए पॉइंट से ही चल करके, डेंसर मीडियम के ए पॉइंट से ही चल करके, वाटर के ए पॉइंट से ही चल करके ओ ओ थ्री पर जो बाउंड्री सरफेस है सीमांत पृष्ठ, वाटर एयर इंटरफेस का सीमांत पृष्ठ, जल, जल तथा हवा का जो सीमांत पृष्ठ है, तो उसके ओ थ्री पॉइंट पर इंटर, वाटर एयर इंटरफेस के ओ थ्री पॉइंट पर इंसिडेंट हुई है लाइट रे प्रकाश किरण। अब एंगल ऑफ इंसिडेंट का वैल्यू बढ़ा करके अब Critical angle के इक्वल कर दिया गया। Critical angle तब होगा the angle of incidence for which the particular angle of incidence for which angle of refraction becomes 90 degree. अब लाइट रे इस केस में, इस सिचुएशन में अब रिफ्लेक्ट होकर के डेंसर में, रेयर मीडियम में नहीं जाएगा, बल्कि यहाँ पर बाउंड्री सरफेस के अलॉन्ग ही ग्रेज करेगा, उसी के अलॉन्ग ट्रेवल कर रहा है लाइट रे। देखिए यहाँ पर refracted light ray O three C three, ये O three point O three C three, C three के along, O three C three के अलॉन्ग जो है, मतलब बाउंड्री, जो बाउंड्री सरफेस है पी क्यू, उसी के अलॉन्ग अब ग्रेज कर रही है, ट्रेवल कर रही है और डेंसर मीडियम में नहीं जा पाया, इसलिए कि एंगल ऑफ इंसिडेंट बढ़ा करके Critical angle के इक्वल कर दिया गया। तो Critical angle यहीं से डिफाइन होता है, the angle, that particular angle of incidence if a light ray travels from denser medium, denser medium and uh, reaches to the, uh, interface of the denser and rarer medium, then, uh, the angle of refraction for that particular angle of incidence, the angle of refraction becomes 90 degree, and the light ray, light ray does not travel in the rarer medium, rather it grazes, it travels along the, uh, boundary surface, along the interface of the denser and rarer medium. Then that angle of incidence for angle of refraction it becomes 90 degree, is called critical angle. So this is the definition of critical angle. Write down the definition of critical angle. First of all, critical angle. If a light ray travels from a denser medium, यहाँ पर तो वाटर है, say water, from a denser medium say water towards किसके अलॉन्ग ट्रेवल किया है, रेयर मीडियम के along, towards, towards a rarer medium say air, second medium air है, and after when it falls incidents, when it falls or incident at point, uh, oh three, and when it falls at the water air interface, that is boundary surface, at the boundary surface of two medium, boundary surface, boundary surface, then for the particular angle of incidence, that is here, here the angle is I3 and it is called critical angle. Then the, for the particular angle of incidence, particular angle of incidence, say I3, the light rays grazes along the boundary surface and does not travel into, into the rarer medium, that is angle of refraction becomes 90 degree. The light rays, the light ray, sorry, the light ray grazes along the interface और along the boundary surface, along the interface, water air inter, interface है डेंसर रेयर मीडियम का, जहाँ दोनों, अ, दोनों मीडियम अलग होता है, सेपरेट होता है, या दोनों मीडियम जहाँ मीट करता है, water interface grazes along the interface and so that angle of refraction becomes 90 degree and angle of refraction, तो लाइट रे अब डेंसर रेयर मीडियम में नहीं जा, जाएगा बल्कि ग्रेज कर गया सरफेस के अलॉन्ग, तो angle of refraction R three becomes 90 degree. So in that case that particular angle of incidence I three is called critical angle, which is denoted by symbol C और I C. And angle of, angle of refraction becomes 90 degree, that is angle of refraction उस इस सिचुएशन में आर थ्री है 90 होगा जब angle of incidence I three है पॉइंट ओ थ्री पर, बाउंड्री सरफेस के पॉइंट इंटरफेस के वाटर एयर इंटरफेस के पॉइंट ओ थ्री पर लाइट इंसिडेंस जब हुई है तो उस पार्टिकुलर एंगल के लिए एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 हो गया, क्योंकि लाइट रे अब रेयर मीडियम में नहीं जा रही है। अभी तक तो लाइट रे रेयर मीडियम में, अ, रिफ्रैक्ट हो रही थी, लेकिन एंगल ऑफ इंसिडेंस बढ़ने के साथ एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी बढ़ रहा था। लेकिन इस सिचुएशन में लाइट रे अब रेयर मीडियम में नहीं जा करके बाउंड्री सरफेस पी क्यू के अलॉन्ग ही ग्रेज कर गया, तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन हो गया। क्योंकि एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन होता है नॉर्मल और, अ, नॉर्मल तथा रिफ्रैक्टेड रे के बीच का एंगल। तो नॉर्मल तो point of incident O three पर ड्रॉन किया गया है और लाइट रे चूँकि पी क्यू के अलॉन्ग ट्रेवल करेगा तो ये निश्चित रूप से R three angle of refraction ninety हो, डिग्री होगा। तो इस particular angle of incidence I three को हम Critical angle, इसको Critical angle कहा जाएगा और इसका सिम-, सिंबल होता है Critical angle का सी और आई सफिक्स में सी, आई दे करके, स्मॉल आई दे करके सफिक्स में सी, आई सी और C. Then R three is equal to ninety degree angle of refraction. Then that angle of incidence is called, uh, then for the particular angle of incidence say I three, the angle of light ray grazes along the interface PQ and angle of refraction becomes 90 degree. Then that angle I3 is called critical angle. That particular angle of, then that particular angle I3 is called critical angle. Then that angle of incidence. तो Critical angle क्या है? एंगल ऑफ इंसिडेंस ही है। एंगल ऑफ इंसिडेंस का एक पार्टिकुलर वैल्यू है, particular, particular angle of incidence का एक पार्टिकुलर वैल्यू है जिस पर एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, अ, 90 डिग्री हो जाएगा, या that means light ray grazes along the boundary surface और interface of the denser and rarer medium. Then that angle of incidence that is <coughs> sorry that is I three is called critical angle, is called critical angle, critical angle that is I3 equals to C. तो ये Critical angle हम डिफाइन कर लिए और ये संभव हो सका इस डायग्राम से ही, फिगर वन में जो हमने रिप्रेजेंट किया है refraction and total reflect, total internal reflection of light rays from a single point source, single, single point which is a point source, which is a light source in form of a point, that point is capital, capital A, and light ray originating from point A incident at different angles of the water air interface, that is the surface, boundary surface separating two media, denser medium which is water, here water is taken as the denser medium and another medium in, as a medium 2 is rarer medium which is, uh, air, with refractive index mu 2 is equal to और n2 is equal to 1, air का refractive index 1 होता है और डेंसर मीडियम का refractive index हमने n1 और mu 1 is equal to mu और n सपोज किया, यहाँ सपोज किया गया। तो इस ढंग से ए पॉइंट से चल करके लाइट रे ओरिजिनेट होकर, सभी लाइट रे ओरिजिनेट हो रहा है, उत्पन्न हो रही है कहाँ से, पॉइंट सोर्स ए से, जो कि डेंसर मीडियम में है। ये लाइट सोर्स ही है, पॉइंट है एक पॉइंट के रूप में, और यहाँ से, अ, लाइट रे प्रोड्यूस होकर के जो बाउंड्री सरफेस है, इंटरफेस है, वाटर एंड इंटरफेस, उसके डिफरेंट पॉइंट्स पर, ओ पर, ओ वन पर, ओ टू पर, ओ थ्री पर, एंड लास्टली जहाँ Total Internal Reflection हो रहा है वहाँ पॉइंट ओ फोर पर इंसिडेंट हुआ है। और जैसे जैसे देख रहे हैं कि एंगल ऑफ इंसिडेंट, इंसिडेंस, अ, बढ़ाते जा रहे हैं, तो उस सिचुएशन में, अ, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी बढ़ता जा रहा है। और एक पार्टिकुलर एंगल के लिए ओ थ्री पॉइंट पर जब एंगल ऑफ इंसिडेंस के लिए angle of light ray, uh, boundary surface के अलॉन्ग ही ग्रेज कर गया, मतलब अब यहाँ पर ही इस सिचुएशन ओ टू तक तो लाइट रे गया है, अति ट्रेवल किया है, लाइट रे ट्रेवल किया है इसमें, उम, रेयरर मीडियम में, लेकिन ओ थ्री पॉइंट पर लाइट रे अब बाउंड्री सरफेस के अलॉन्ग ग्रेज कर गया, तो यहाँ एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन 90 डिग्री हो गया। तो इस particular angle of incidence I three को हम Critical angle कहेंगे, जो Critical angle को हमने डिफाइन किया। अब Critical angle के बाद का सिचुएशन होगा पॉइंट ओ फोर पर। अब ए पॉइंट से जो लाइट रे प्रोड्यूस होगी, लाइट रे प्रोड्यूस होकर के O four, O four, O four point पर, ओ फोर पर प्रकाश आपतित होती है। तो अब यहाँ पर, और यहाँ पर जो लाइट इंसिडेंट, अ, अ, लाइट रे इंसिडेंट होती है O four, O four point पर, तो यहाँ एंगल ऑफ इंसिडेंस का value I four critical angle से ज़्यादा लिया गया है। यहाँ I three equal to C है, अब यहाँ पर Critical angle से ज़्यादा एंगल इसको बढ़ाया गया है। तो उस सिचुएशन में जब I three angle of O three point पर जब angle of incidence critical angle के इक्वल हो गया तो लाइट रे ग्रेज कर गया बाउंड्री सरफेस के अलॉन्ग। अब यहाँ तो angle of incidence critical angle से ज़्यादा बढ़ गया, तो लाइट रे अब तो, अ, रेयर मीडियम में जाने की तो बात दूर, अब तो बाउंड्री सरफेस के लॉन्ग भी ग्रेज नहीं करेगा, ट्रेवल नहीं करेगी प्रकाश किरण, बल्कि अब इस सिचुएशन में जब angle of incidence I four जो सपोज किया गया है पॉइंट सी थी पॉइंट ओ फोर पर जब लाइट रे इंसिडेंट किया है, point of incidence O four है तो सपोज किया गया है, हाँ, तो लाइट रे अब angle of incidence I four जब Critical angle से बढ़ गया, I three equal to C O three तक तो Critical angle के इक्वल था, तो लाइट रे ग्रेज कर गया सरफेस के लॉन्ग, लेकिन अब एंगल ऑफ इंसिडेंस और बढ़ा दिया गया Critical angle से भी ज़्यादा, तो लाइट रे अब तो ग्रेज क्या करेगा, वो सेकेंड रेयर मीडियम में तो नहीं ही जाएगी और ग्रेज भी नहीं करेगी, बल्कि अब फिर से लाइट रे अब उसी मीडियम में लौट आएगी। लाइट रे अब सी थ्री, सी थ्री मतलब सॉरी ओ, ओ फोर और सी फोर के लॉन्ग ये रिफ्लेक्टेड रे यहाँ पर जो टोटली इंटरनली रिफ्लेक्टेड रे है, रे है वह ओ फोर सी फोर है, तो ओ फोर सी फोर के लॉन्ग लाइट रे टोटली इस सरफेस से, बाउंड्री सरफेस से टोटली रिफ्लेक्टेड होकर के, अब रिफ्लेक्शन की बात तो दूर है, अब इसी में लाइट जो है फिर से लौट आई, डेंसर मीडियम में ही लाइट रे लौट आई। तो इस फेनोमेनन को हम Total Internal Reflection कहते हैं। तो Total Internal Reflection तब अकर होगा, तब घटित होगा जब लाइट रे डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम के, डेंसर मीडियम से चल करके रेयर मीडियम के, रेयर, रेयर मीडियम और डेंसर मीडियम का बाउंड्री इंटरफेस पर आपतित होगी, और उसके बाद angle of incidence I four जो सपोज किया गया है पॉइंट ओ फोर पर, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है, आपतन बिंदु है ओ फोर, इसके लिए ए पॉइंट से चल करके लाइट रे ओ फोर पर जब आपतित हुई और जो एंगल है अब Critical angle से भी बढ़ गया, I three equal to C था तो I three से भी अब एंगल बढ़ गया Critical angle, तो लाइट रे जब I three angle पर था angle of incidence critical angle के इक्वल, तो लाइट रे बाउंड्री सरफेस के लॉन्ग ट्रेवल कर रही थी। अब आई फोर का वैल्यू जो एंगल ऑफ इंसिडेंस जो ओ फोर पॉइंट पर है, यहाँ तो O three C three, O three C three यहाँ जो है ये रिफ्लेक्टेड रे है जो कि अब रेयर मीडियम में नहीं जा करके बाउंड्री सरफेस के लॉन्ग ग्रेज कर रही है जब angle of incidence equal to critical angle हो गया तब। लेकिन यहाँ पर तो angle of incidence, angle of incidence आपतन कोण जो है आई फोर वह Critical angle से भी बढ़ गया, I four is greater than C यहाँ रिप्रेजेंट किया गया है। तो अब लाइट रे अब बाउंड्री सरफेस पर के लॉन्ग भी ट्रेवल नहीं करेगा, बल्कि अपने ही मीडियम में चेंज पाथ पर रिफ्लेक्टेड हो, टोटली रिफ्लेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ ये नहीं है कि कुछ पार्ट लाइट का रिफ्लेक्ट हो रहा है, कुछ रिफ्लेक्ट हो रहा है, वैसी कोई बात नहीं है, बल्कि टोटली टोटल जो लाइट रे है वह रिफ्लेक्ट होगा, इंटरनली रिफ्लेक्ट हो गया, मतलब उसी मीडियम में, डेंसर मीडियम में ही O four C four direction के लॉन्ग ट्रेवल करेगी, टोटली इंटरनली रिफ्लेक्ट होकर के। और इस फेनोमेनन को Total Internal Reflection कहते हैं। जब लाइट रे डेंसर मीडियम से, अ, अ, से रेयर मीडियम की ओर ट्रेवल करे और जब बाउंड्री सरफेस पर angle of incidence, boundary surface के पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर angle of incidence I four का वैल्यू Critical angle से ज़्यादा हो जाएगा, तो लाइट रे अब अपने ही मीडियम में, डेंसर मीडियम में ही लौट आएगी O four C four path के लॉन्ग, और इस फेनोमेनन को Total Internal Reflection कहा जाता है।
हम कंडीशन भी इसका देखेंगे। Total Internal Reflection का कंडीशन यहाँ दो हो रहा है, light must travel from denser medium to rarer medium, and second condition is angle of incidence is greater than, uh, the critical angle of incidence is greater than the critical angle. और, uh, डिफरेंट बोर्ड्स, uh, एग्जामिनेशंस में total, what is Total Internal Reflection, give its, uh, give the conditions of Total Internal Reflection. तो शॉर्ट क्वेश्चंस में, uh, शॉर्ट क्वेश्चन के रूप में इस, uh, क्वेश्चन को, uh, डिफरेंट बोर्ड्स एग्जामिनेशंस में, uh, 12 बोर्ड एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं। Now Total Internal Reflection, which is abbreviated as, in short form, it is represented as T dot I dot R, TIR, Total Internal Reflection. It is Total Internal Reflection is abbreviated as TIR. Short form में Total Internal Reflection को TIR कहा जा सकता है। जैसा कि मैंने बतलाया अभी Critical angle को डिफाइन करने के समय कि जब डेंसर मीडियम में सपोज किया जाता है कि वाटर है तो उसमें सिचुएटेड कोई पॉइंट ए है जो कि लाइट सोर्स है पॉइंट सोर्स के रूप में, और यहाँ से लाइट प्रोड्यूस होकर, होकर के जब ओ फोर पॉइंट पर जो इंटरफेस है बाउंड्री इंटरफेस, बाउंड्री सरफेस और इंटरफेस वाटर एयर इंटरफेस के ओ फोर पॉइंट पर इंसिडेंट होता है, मतलब लाइट ट्रेवल कर रहा है denser medium to rarer medium, and angle of incidence, it falls at an angle of incidence greater than the critical angle at the interface, then the light ray, there is no reflection of light ray. In that case, no reflection of light ray takes place and total light ray is reflected back in the denser medium along path O4 C4, and this phenomenon is called Total Internal Reflection. Now write down the definition of Total Internal Reflection. If a light ray travels from a denser medium, from a denser medium to a rarer medium, to rarer medium, Here denser medium is water in this case and rarer medium is air. To rarer medium, and it falls the interface at an angle greater than the critical angle, that is I3, I4 angle of incidence is greater than critical angle C, and it falls, that is light ray falls at the interface, that is water air interface, that is interface of the denser medium and rarer medium, मतलब, अ, सघन माध्यम डेंसर मीडियम और, अ, तथा रेयरर मीडियम विरल माध्यम के सीमांत पृष्ठ पी क्यू दोनों को सेपरेट करने वाला जो सरफेस है, या दोनों जहाँ पर दोनों सरफेस दोनों मीडियम जहाँ मीट करता है जिस सरफेस पर, तो उसको हम, अ, सीमांत पृष्ठ water air denser medium rarer medium interface कहेंगे, बाउंड्री सरफेस। और यहाँ पर डेंसर मीडियम को चूँकि वाटर सपोज किया गया है और रेयर मीडियम को एयर सपोज किया गया है, तो जो इंटरफेस पी क्यू होगा बाउंड्री सरफेस, उसको वाटर एयर इंटरफेस कहा जाएगा। तो and it falls at the interface at an angle, at an angle greater than C, critical angle greater than the critical angle, critical angle C, मतलब that means I is greater than C, that is I4 angle of incidence in that case is angle of incidence at point of when light ray falls at point oh four of the interface, the angle of incidence is I4. I4 is greater than C, angle of incidence I4 is greater than the critical angle. Then there is no refraction of light in the rarer medium. Then उसके बाद लाइट रे टोटली रिफ्लेक्ट बैक हो जाता है डेंसर मीडियम में। Then the light ray is totally reflected back in the <coughs> denser medium, denser medium.
And this phenomenon is called Total Internal Reflection. जब लाइट रे डेंसर मीडियम में ही लौट जाए बाउंड्री सरफेस पर, बाउंड्री सरफेस के किसी पॉइंट पर, यहाँ पॉइंट ओ फोर है इस फिगर में, इंसिडेंट लाइट रे इंसिडेंट करेगी जब angle of incidence I four का वैल्यू Critical angle से ज़्यादा होना चाहिए। One of the condition of Total Internal Reflection is, पूर्णांतरिक परावर्तन की एक शर्त है जब आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से ज़्यादा हो तो light ray is totally reflected back in the denser medium and this phenomenon is called total internal, this phenomenon is called Total Internal Reflection. This phenomenon is called Total Internal Reflection, TIR, Total Internal Reflection. इसको शॉर्ट फॉर्म में, एब्रेविएटेड फॉर्म में TIR भी कहा जाता है। अब इससे, इस डिफिनीशन से हम कंडीशन Total Internal Reflection का ऑब्टेन कर सकते हैं। क्योंकि ये total inter, what is Total Internal Reflection, give the conditions of Total Internal Reflection, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट, अ, ये शॉर्ट क्वेश्चन के रूप में डिफरेंट बोर्ड, ट्वेल्व बोर्ड एग्जामिनेशंस में पूछा जाता है। तो इसलिए यहाँ अब आप लिखें कंडीशंस ऑफ, इस डिफिनीशन के आधार पर conditions of, on the basis of definition we can, uh, uh, we are in position to, uh, give the, uh, conditions of, two conditions of, uh, Total Internal Reflection. तो इसके बाद अब लिखें what is Total Internal Reflection, उसका ये डिफिनीशन हो गया। अब इसके बाद इसका कंडीशन इसी में टेल के रूप में रहेगा, रह सकता है। Conditions of Total Internal Reflection, that is TIR। First condition तो ये होना चाहिए कि लाइट रे को ट्रेवल करना चाहिए डेंसर मीडियम से किधर, रेयर मीडियम की तरफ। Light ray should travel from denser medium to rarer medium. तो first condition is this, number one, condition one is the light ray should travel from, should travels from denser medium, denser medium to rarer medium, denser से rarer की ओर, to rarer medium तो फर्स्ट कंडीशन हो गया light ray should travels from denser medium to rarer medium. Hindi में प्रकाश किरण को सघन माध्यम से विरल माध्यम में, विरल माध्यम की ओर ट्रेवल करना चाहिए, गमन करना चाहिए। और सेकेंड कंडीशन होगा जो कि यहाँ हमने शो किया है, I four is greater than C, angle of incidence मतलब at the interface boundary surface of, uh, boundary surface और interface of two media, that is denser medium and rarer medium, angle of incidence should be greater than critical angle. माने सीमांत पृष्ठ पर आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक होना चाहिए। यह पूर्णांतिक परावर्तन की दूसरी शर्त है, जबकि पहली शर्त थी कि प्रकाश किरण को सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर गमन करना चाहिए। And second condition is angle of incidence should be greater than critical angle at the interface, at the interface of two media, that is denser media, denser medium and rarer medium. The angle of incidence I should be, should be greater than, greater than the critical angle which is C or IC, critical angle C or IC at the interface of denser and rarer medium और बाउंड्री सरफेस कर सकते हैं उसको, एट द इंटरफेस, जहाँ लाइट रे इंसिडेंट किया है, दोनों मीडियम के को सेपरेट करने वाला या दोनों मीडियम जहाँ पर मीट कर रहे हैं, जहाँ से सेपरेट होते हैं, वो सीमांत पृष्ठ पर, बाउंड्री सरफेस पर, जिसको इंटरफेस कहा जाता है। तो these are two conditions of Total Internal Reflection. First is the light ray should travels from denser medium to rarer medium, and second condition is angle of incidence I should be greater than the critical angle C at the interface. That is symbol में I, small I greater का symbol दे करके I is greater than C, that is I greater का चिन्ह दे दीजिए, symbol of greater, I is greater than C. तो these are two conditions of Total Internal Reflection, जिसे यूजुअली एग्जाम्स में, डिफरेंट बोर्ड एग्जामिनेशंस में पूछा जाता है। अब इसके बाद refractive index of the medium और Critical angle के बीच में एक और रिलेशन, अ, ऑब्टेन करेंगे, जिस पर भी शॉर्ट क्वेश्चंस में या ऑब्जेक्टिव में, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में, अ, क्वेश्चन पूछा जाता है।
Now the relation between refractive index of the medium, that is a small n और mu, and the critical angle C. माध्यम का अपवर्तनांक n या म्यू तथा क्रांतिक कोण सी के बीच में एक रिलेशन फॉर्मूला एस्टेब्लिश करना है। तो इसके लिए Snell's law, second law of refraction का यूज करते हैं। Snell's law of refraction is, that is second law of refraction is Snell का नियम या अपवर्तन का दूसरा नियम, Snell's law of refraction, that is second law of refraction. Using Snell's law, Snell's law of refraction is sin I by sin R, sin I upon sin R. Light ray अगर मीडियम 1 से, जो कि यहाँ डेंसर मीडियम, मीडियम 1 सपोज किया गया है, और मीडियम 2 रेयर मीडियम जो कि एयर है, जिसका refractive index एयर का एन टू और mu two equal to one. तो लाइट रे डेंसर से मीडियम में जा रहा है, डेंसर मीडियम को फर्स्ट मीडियम सपोज किए हैं, तो लाइट रे फर्स्ट मीडियम से सेकेंड मीडियम में जाएगा, तो one two N one two that is N two upon U N one और mu two upon mu one भी, म्यू भी सिंबल होता है refractive index का, उसको लिखा जा सकता है N two by N one. Light ray denser medium जिसका refractive index mu one और एन वन है, जो कि सपोज किए हैं एन या म्यू के इक्वल, और सेकेंड मीडियम एयर है जिसका refractive index एन टू और mu two equal to one. तो ये स्नेल्स लॉ का ओरिजिनल फॉर्म हो गया, दिस इज इक्वेशन 1। अब यहाँ Critical angle के लिए angle of refraction R equal to 90 degree और आई के जगह सी और एन वन मतलब, अ, एन वन डेंसर मीडियम का refractive index जो कि एन सपोज किया गया है या म्यू, और एन टू रेयर मीडियम का refractive index 1। तो for critical angle I is the, for the critical angle I is equal to, यहाँ पर पुट करें Critical angle के लिए, for the critical angle C I C और C critical angle I is equal to C होगा Critical angle के लिए। एंगल ऑफ इंसिडेंस ही Critical angle है, जब एंगल ऑफ reflection 90 हो जाएगा, R is equal to angle of reflection R is equal to 90 degree. और यहाँ डेंसर मीडियम का refractive index N one is equal to suppose करते हैं एन वन और mu one is equal to mu और एन, डेंसर मीडियम का refractive index हो गया N one is equal to N. Refractive index of R I that is refractive index को शॉर्ट में ऐसी शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं R dot I dot refractive index of the denser medium.
यहाँ डेंसर मीडियम इस फिगर में हमने रिप्रेजेंट किया थी, इसको सपोज किया था वाटर को, डेंसर मीडियम, और N two is equal to refractive index of rare medium, rare medium को यहाँ एयर लिया गया है, तो N two is equal to one, ये refractive index of air हो गया जो कि रेयर मीडियम है, विरल माध्यम है हवा, और सघन माध्यम यहाँ डेंसर मीडियम वाटर, और N two is equal to one हवा का जो refractive index होता है वन। अब इसमें हम, अ, आई के जगह पर पुट कर देते हैं Critical angle के लिए, आई के जगह सी और साइन आर, आर के जगह आर। Now equation 1 becomes, so equation 1 becomes, equation 1 becomes sine I, I is equal to C upon sine R 90 degree equals to N2. N2 is refractive index of air, uh, rarer medium which is air, refractive index of the rarer medium which is air, विरल माध्यम का अपवर्तनांक है म्यू टू, तो mu two is N two is equal to one और N one is equal to N, refractive index of the denser medium. और हमारा रिलेशन आ गया अब sine nine, sine C, sine ninety one, तो sine C is equal to one by N, एक रिलेशन मालूम हो गया Critical angle और angle of, uh, refractive index of the medium के बीच। और अब इंटर इसको एक्सचेंज कर दें, एन को यहाँ न्यूमरे, यहाँ एल थी, एन को यहाँ, अ, एल एच एस में ले आए न्यूमरेटर में और साइन सी को डिनोमिनेटर में, तो therefore N equal to one by sine C. तो refractive index of the denser medium angle of critical angle का साइन, मतलब Critical angle का जो साइन है साइन सी, उसका रेसिप्रोकल होता है, या sine critical angle refractive index का रेसिप्रोकल होता है। तो this relation is N equal to और mu equal to one by sine C. This is the relation between refractive index of the medium that is denser medium and critical angle C. और इस पर भी ऑब्जेक्टिव, अ, पूछा जा सकता है इस रिलेशन के बारे में, N equal to sine C होता है, N equal to one by sine C, तो इस ढंग का ऑप्शन हो सकता है। तो ऑब्जेक्टिव भी इस पर, इस रिलेशन पर पूछा जा सकता है या इस पर शॉर्ट प्रॉब्लम्स भी पूछे जा सकते हैं। Now some problems based on the formula of Relation between refractive index of the medium and the critical angle and then total internal reflection. First of all, refractive index of glass is 1.5. Calculate critical angle for glass air interface. Glass का refractive index, कांच का अपवर्तनांक, refractive index of glass 1.5 है। That is it is given, it is given n is equal to n, n for glass और mu for glass is 1.5। अब light ray glass denser medium glass से रेयरर मीडियम के इंटरफेस जो कि एयर है, तो ग्लास एयर इंटरफेस पर के किसी पॉइंट पर इंसिडेंट होती है तो उसके लिए Critical angle का वैल्यू क्या होगा ये कैलकुलेट करना है। मतलब सी का वैल्यू Critical angle मालूम करना है। रिलेशन अभी हमने निकाला n is equal to one by sine C और sine C is equal to one by N. तो using the formula that relation sine C is equal to one upon N. Critical angle, angle of sine, angle of sine of the critical angle is reciprocal to the refractive index. क्रांतिक कोण सी का जो साइन होता है या वह माध्यम का अपवर्तनांक स्मॉल एन उसके रेसिप्रोकल होता है one by N, sine C is equal to one by N. तो यहाँ पर एन के जगह एन जी है डेंसर मीडियम के रूप में, यहाँ ग्लास लिया गया है। तो glass water interface, light ray glass से चल करके ग्लास एयर का जो इंटरफेस है, सीमांत पृष्ठ बाउंड्री सरफेस इंटरफेस, उस पर इंसिडेंट होती है ग्लास एयर के इंटरफेस पर। मतलब डेंसर से rarer medium, light ray denser medium glass से रेयरर मीडियम एयर की ओर ट्रेवल करती है और दोनों के इंटरफेस पर बाउंड्री सरफेस पर इंसिडेंट होती है। तो वन बाई एन जी और साइन सी इजकल टू हमको सी का वैल्यू मालूम करना है, one upon N G equal to one point five equals to ten upon one point five है तो टेन से मल्टीप्लाई हो जाएगा ऊपर में डिसमल को हटाने के लिए, टेन अपॉन फिफ्टीन और फाइव से ही कैंसिल हो गया, five into two ten, five into three that is fifteen, that is two upon three, two upon three means zero point three से टू में डिवाइड करेंगे, zero point six time six six six, ये आएगा जीरो पॉइंट सिक्स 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 आता जाएगा।
और ये वैल्यू नियरली 0.66, ये वैल्यू नियरली 42 डिग्री का होगा, 41.9 degree, nearly 42 degree, that is 0.66667 भी लिखा जा सकता है sine 42 degree. Therefore sine C equal to sine 42 degree, therefore C equal to, दोनों तरफ से साइन कैंसिल हो जाएगा, C equal to 42 degree. तो critical angle for glass, uh, air interface is 42 degree. क्रांति कोण का मान 42 डिग्री हुआ, 42 डिग्री। इसके लिए ग्लास, जब ग्लास का refractive index 1.5 है, N G equal to 1.5, और लाइट रे ग्लास से चल करके, डेंसर मीडियम से चल करके, अ, रेयर मीडियम एयर की ओर ट्रेवल करती है और दोनों का जो बाउंड्री फेस है, इंटरफेस, उस पर इंसिडेंस होती है। तो Critical angle का वैल्यू 42 डिग्री। अब इसका रिवर्स भी हो सकता है कि अगर 42 डिग्री Critical angle दे दे ग्लास एयर इंटरफेस के लिए तो refractive index मालूम करें, refractive index एन मालूम करें, तो यहाँ पर फिर N equal to one by sine C, one by sine forty two, तो फिर ये रिलेशन, अ, म्यू का वैल्यू, एन का वैल्यू उसमें 1.5 आ जाएगा। साइन फोर्टी टू डिग्री, टू डिग्री का वैल्यू पुट करने के बाद ये वैल्यू refractive index glass का जो वैल्यू है वह, वो N, N G equal to 1.5 आ जाएगा। तो इसका रिवर्स भी प्रॉब्लम पूछा जा सकता है, पूछा जाता है एग्जाम में। और ये हो गया कि जब, ए, refractive index दिया है तो Critical angle निकालें, और जब Critical angle दे दिया है तो refractive index निकालें। Now problem 2, which is NCERT text problem 9.22. The problem is, at what angle should a ray of light be incident on the face of a prism of refracting angle 60 degree so that it just suffers total internal reflection, ref-, total internal reflection at the other face. The refractive index of the prism material is 1.524 and the value of sine 90 degree I have taken 0.3256 from the values of trigonometric functions. It is not given in the book, but angle sine 90, angle 90 degree, that is sine 90 का वैल्यू इसमें यूज होगा, तो इसलिए इस वैल्यू को मैंने, अम, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के वैल्यूज जो सारणी दिया है टेबल बुक से, उससे लिया है। तो यहाँ किस एंगल पर, यहाँ देखिए एंगल ऑफ लाइट रे, ये प्रिज्म है एबीसी, जिसका रिफ्रैक्टिंग एंगल, जो रिफ्रैक्टिंग एंगल है वह सिक्स सिक्सटी डिग्री है। A equal to sixty degree, angle of prism is sixty degree. तो इक्विलेटर, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल जैसा होगा, ये प्रिज्म इक्विलेटरल ट्रायंगल जैसा होगा, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल का भी एंगल, यहाँ एंगल सिक्सटी है तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का ये प्रिज्म का जो शेप है इक्विलेटरल ट्रायंगल ही होगा, क्योंकि यहाँ ये angle of prism is sixty degree है। तो किस एंगल पर लाइट रे यहाँ इस प्रिज्म के फर्स्ट फेस पर इंटर थी इंसिडेंट करेगा, I one इस वैल्यू को मालूम करना है। और यहाँ पर लाइट रे फर्स्ट सरफेस पर रिफ्लेक्शन के बाद ये बेंड कर गया बेस की तरफ, बेस के लॉन्ग, बी सी के लॉन्ग, अपने ओरिजिनल पाथ से। ओरिजिनल पाथ तो सीधे स्ट्रेट पाथ होता है उसका लाइट रे का, लेकिन फर्स्ट फेज से रिफ्लेक्शन के बाद लाइट रे बेंड कर गया यहाँ, बेंड कर गया यहाँ ये बेस की तरफ, और ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्टेड रे हो गया, प्रिज्म के अंदर रिफ्लेक्टेड रे ये बेस के पैरेलल होकर, लगभग पैरेलल होकर ट्रेवल करेगा। तो ये रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल यहाँ ड्रॉन किए हैं, यहाँ देखिए यहाँ पॉइंट ऑफ इंसिडेंट पर नॉर्मल यहाँ ड्रॉन किए हैं डॉटेड लाइन से। तो angle of reflection R one हो गया, और सेकेंड फेज पर जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है उसको are to लिया गया है। अब लाइट रे टोटली अब सेकेंड मीडियम में, अब इसको सेकेंड सरफेस को पार करके अब रेयर मीडियम में एयर में ट्रेवल नहीं करेगा, Total Internal Reflection का केस है, तो लाइट रे यहीं से अब बैक हो गया टोटली इंटरनली, माने इसी सरफेस प्रिज्म के सेकेंड फेज से ही, second refracting face surface AC से ही रिफ्ले थी टोटली रिफ्लेक्ट होकर के अब एयर में ट्रेवल नहीं करेगा, इमर्ज नहीं करेगा प्रिज्म के बाहर, बल्कि इसी फेज से टोटली इंटरनली रिफ्लेक्टेड हो गया। तो इसमें मालूम करना है कितने angle of incidence I one पर प्रिज्म के फर्स्ट फेस पर, फर्स्ट फेस पर ए बी पर लाइट रे इंसिडेंट करेगा, जिससे कि लाइट रे सेकेंड फेज से टोटली इंटरनली रिफ्लेक्ट कर जाए और प्रिज्म के सेकेंड सरफेस से इमर्ज होकर रिफ्लेक्शन के बाद बाहर न निकले, मतलब इसी फेज से टोटली Total Internal Reflection हो जाए, तो एंगल ऑफ इंसिडेंट क्या होगा, I one क्या होगा, तो ये मालूम करना है। Total Internal Reflection होगा at the total internal reflection at the second face, total internal reflection At the other face, मतलब फेस एसी पर होना चाहिए। refractive index prism material का दिया है one point five two two four. तो यहाँ पर हम पहले Critical angle और refractive index का जो रिलेशन है N equal to one by sine C, उसका यूज कर लेते हैं। और उसका यूज करने से ये होगा कि <clears throat> refractive index दिया है, Critical angle का वैल्यू मालूम हो जाएगा। तो now using the relation between refractive index N and critical angle of the critical angle which is, अभी हमने पढ़ा था, इसको डिस्कस किया था, N equal to one by sine C critical angle का वैल्यू, और sine C equal to one by N, और one, one upon N equal to refractive index दिया है। Refractive index of the prism material is, prism material means glass का ही प्रिज्म बना होता है या क्वार्ट्ज का भी बना होता है। यहाँ ग्लास का 1.5 ग्लास का ही है, तो N equal to 1.524, that is 1000 upon three place पर डिसमल है तो वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई हो जाएगा न्यूमरेटर में 1525, और ये डिवाइड करके ये पॉइंट जीरो पॉइंट पंद्रह सिक्स टाइम्स जाएगा, सिक्स फाइव सिक्स टू, ये 1000 में 1524 से डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट 0.6562 आएगा। तो ये साइन सी इजकल टू इतना ये, और साइन सी इजकल टू, और ये वैल्यू नियरली हो जाएगा 0.6562 साइन 42 डिग्री का, ये साइन 42 डिग्री, इसलिए critical angle near about 41 degree, 42 1.5 लेने पर 42 होगा तो 1.524 है तो थोड़ा कम होगा, माने 41 degree. Therefore critical angle is 41 degree. और सेकेंड फेज के लिए Critical angle कौन होगा, एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा, मतलब are two is equal to, ये Critical angle होगा सेकेंड फेज पर Total Internal Reflection का केस है, तो angle of incidence should be greater than the critical angle, ये कंडीशन होना चाहिए। तो R two is equal to C हो जाएगा critical angle, R two is equal to, तो C is equal to 41 degree और ये is equal to हो जाएगा angle of incidence at the second face of the prism where total internal reflection takes place. Prism के सेकेंड फेस एसी पर Total Internal Reflection यहाँ पर हो रहा है इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर इसको सपोज कर लेते हैं पी है लाइट रे इंसिडेंट, पी क्यू है, यहाँ पर आर है और एस के लॉन्ग लाइट रे अब सेकेंड में ये, ये इमर्ज नहीं कर रहा है आर एस के लॉन्ग, मतलब सेकेंड फेस से बाहर ना हो करके Total Internal Reflection इसी फेस से अंदर ही अंदर टोटली इंटरनली रिफ्लेक्स हो गया आर एस के लॉन्ग। तो ये आर पॉइंट पर जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ये लाइट रे फर्स्ट फेस के प्रिज्म के फर्स्ट फेस पर incident light ray Q point पर इंसिडेंट हुआ है। यहाँ से रिफ्लेक्शन के बाद यहाँ angle of incidence I one हो गया, जिसका वैल्यू मालूम करना है फर्स्ट फेस पर। और angle of reflection refracted ray reflect होकर के लाइट रे प्रिज्म के अंदर, प्रिज्म के बेस के पैरेलल, लगभग पैरेलल ट्रेवल किया क्यू आर के अलॉन्ग। और सेकेंड फेस पर प्रिज्म के सेकेंड फेस, सेकेंड जो थी पृष्ठ है उसका प्रिज्म का सतह, उस पर आर पॉइंट पर इंसिडेंट हुआ। और यहाँ पर angle of Total Internal Reflection का केस कह रहा है, तो इसलिए लाइट रे यहीं से रिफ्लेक्ट, टोटली इंटरनली रिफ्लेक्ट हो जाएगा, बाहर इमर्ज नहीं करेगा। तो उसके लिए कंडीशन होना चाहिए R two should be greater than the critical angle. तो कम से कम Critical angle के इक्वल हो या उससे ज़्यादा होना चाहिए, तो कंडीशन। तो आर टू इजकल टू यहाँ पर सेकेंड फेज पर एंगल ऑफ इंसिडेंट है, एंगल ऑफ इंसिडेंट है सेकेंड फेज पर are to प्रिज्म के सेकेंड फेज पर, तो इसलिए are to यहाँ पर जो Critical angle मालूम हुआ सी फोर्टी वन डिग्री, वह are to ही होगा। सेकेंड फेज से ही Total Internal Reflection का केस देखना है। ना वो प्रिज्म में आप जानते हैं तो are to मालूम हो गया, Critical angle मतलब R two, R two is the angle of incidence at the angle of incident at the second face of the prism. Now we know that in a prism, prism के रिफ्रैक्शन फार्मूला में हमने देखा था कि एंगल ऑफ ए, ए जो होता है वो R one plus R two, first, first surface पर, फर्स्ट प्रिज्म के फर्स्ट फेस पर एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन और सेकेंड फेस पर एंगल ऑफ इंसिडेंस का सम जो होता है वह सम होता है एंगल ऑफ प्रिज्म के। तो एंगल ऑफ प्रिज्म दिया है A is given which is 60 degree. तो now in a prism we know that refraction from a prism we know that A is equal to, चूँकि ए is equal to हो गया R one plus R two, और यहाँ आर वन, यहाँ पर are to किसके इक्वल हो गया सी के, Critical angle के। R one plus C, R two is equal to C, और सी का वैल्यू भी मालूम है, C is given, R one plus C मालूम हो गया अभी हमने किया forty one degree, therefore R one और ए is equal to है sixty degree, angle of prism is sixty degree is equal to R one plus forty one degree, therefore R one is equal to angle of refraction at the first face R one. Prism के पहले पृष्ठ ए बी पर अपवर्तन कोण आर वन है एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, जबकि angle of incidence I one है जिसे मालूम करना है। तो आर वन इजकल टू हो जाएगा सिक्सटी सिक्स, ये sixty degree minus forty one degree, forty one को लेफ्ट हैंड साइड में ले आया तो ये नाइनटीन डिग्री, तो देखिए नाइनटीन आ गया, तो इसीलिए मैंने वैल्यू साइन नाइनटीन का zero point three two five six यहाँ लिया।
अब यहाँ पर हमें मालूम करना है साइन I one, तो अब स्नेल्स लॉ का यूज कर देंगे। स्नेल्स लॉ यूज करेंगे तो स्नेल्स लॉ से होगा, using Snell's law mu is equal to, mu is equal to sine I one by sine R one. Snell's law apply करेंगे फर्स्ट फेस पर, तो mu is equal to, now mu is equal to, mu is equal to sine I one, sine I one upon sine R one, sine R one. Therefore हमके, हमें मालूम करना है I one, therefore sine I one, sine I one is equal to mu into sine R one. R one का वैल्यू अभी मालूम हो गया फर्स्ट फेस पर, angle of refraction R one is equal to nineteen degree. तो म्यू का वैल्यू है वन पॉइंट, अ, म्यू का one point five two four, prism का मटेरियल का refractive index one point five two, अ, फोर और sine R one is, R one is equal to nineteen degree, sine ninety, sine nineteen, sine nineteen हो गया। अब म्यू का वैल्यू तो हमने पुट कर दिया one point five two four. अब साइन नाइनटीन का value one point five two four और साइन नाइनटीन का वैल्यू हमने लिखा है zero point three two five six, zero point, zero point three two five six. Multiply करने पर ये zero point four nine six two sine I one हो जाएगा जीरो पॉइंट साइन और sine I one is equal to और sine I one equals to ये दोनों मल्टीप्लाई करने पर one point five two four multiply by zero point three two five six sine nineteen का वैल्यू और ग्लास का refractive index का value one point five two four multiply करने पर ये लगभग zero point five four point four nine point four nine six two that is zero point five हो गया। ये zero point equals to zero point five और जीरो पॉइंट फाइव आप जानते हैं साइन, अ, थर्टी का वैल्यू होता है, तो इसलिए I one is equal to zero point five means sine thirty degree is equal to sine thirty degree. Therefore angle of incidence is equal to angle of incident at the first face of the prism. Prism के पहले पृष्ठ पर आपतन कोण I one का वैल्यू कितना हो जाएगा थर्टी डिग्री और यही नियरली थर्टी डिग्री जो कि आंसर होगा zero point four nine six two nearly zero point five के इक्वल है और जीरो पॉइंट फाइव का वैल्यू साइन थर्टी, इसलिए I one is equal to, इसलिए I one is equal to thirty degree, I one is equal to thirty degree जो कि मालूम करना था।
I one equal to thirty degree, मतलब प्रिज्म के फर्स्ट फेस पर angle of incidence I one का वैल्यू थर्टी डिग्री अगर होगा तो लाइट रे प्रिज्म के सेकेंड फेस के आर पॉइंट पर टोटली इंटरनली रिफ्लेक्ट हो जाएगा, सेकेंड वह सेकेंड सरफेस से रिफ्लेक्ट होकर रिफ्लेक्ट होकर के बाहर नहीं निकलेगा, मतलब इसी सरफेस से अंदर ही, प्रिज्म के अंदर ही टोटली रिफ्लेक्ट हो जाएगा जब फर्स्ट फेस पर angle of incidence thirty degree हो। तो इसी के साथ ही ये, इसी प्रॉब्लम के साथ ये पार्ट समाप्त होता है।